अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है Naankhatai Ki Recipe. वैसे तो Naankhatai कई तरीके से बनाई जाती है, लेकिन आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बेसन की Perfect Naankhatai Ki Recipe, जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली ये Naankhatai होगी। तो रेसिपी को एंड तक देखते रहें और रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। और ये देखिए बिल्कुल Perfect Naankhatai बन करके हमारी तैयार है। बेसन की Naankhatai बनाने के लिए हमें चाहिए एक चौथाई कप चीनी यानी कि 50 ग्राम चीनी। साथ में ये एक हमने छोटी इलायची भी ले ली है यानी कि हरी इलायची। इसके साथ ही हम पीस लेंगे, ये आसानी से पिस जाएगा। तो ये देखिए चीनी हमने पीस लिया है और साथ में छोटी इलायची भी बहुत ही अच्छे से पीस चुकी है। इसके साथ ये हमने लिया है एक कप बेसन और ग्राम्स में नापेंगे तो करीब 120 ग्राम के करीब होगा बेसन। और ये हाफ़ टी स्पून से भी थोड़ा सा कम हमने लिया है baking powder. इन सभी चीज़ों को हम डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया हमने। अब इसमें हम एक चौथाई कप यानी कि चार बड़े चम्मच हम घी डालेंगे। अब इसकी जगह refined oil का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो टेस्ट देसी घी के साथ आता है वो refined oil के साथ नहीं आएगा। फिर भी अगर आपको refined oil यूज़ करना है तो कर सकते हैं उसके साथ भी। और थोड़ा सा हम चुटकी भर नमक डालेंगे जो इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। अब हम इसे आटे जैसा गूँथ लेंगे। अगर बहुत ज़्यादा ड्राई लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा आप घी और डाल करके आटे जैसा गूँथ लीजिएगा। इसमें पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा या दूध बिल्कुल मत डालिएगा, उससे बेसन जो होगा अकड़ जाएगा और बेक अच्छे से नहीं होगा। तो ये देखिए हमने बहुत थोड़ा सा इसमें घी डाला है। तो ये देखिए अच्छे से ये डो फॉर्म में अब आने लगा है। अगर आप इसमें पानी या दूध का इस्तेमाल करेंगे तो थोड़े से ये हार्ड बन जाते हैं और खूब अच्छे से ये फूलते नहीं हैं। तो कोशिश करें घी और ऑयल का ही यूज़ करिए। हो सकता है आपको इतना सा गूँथने में एक चौथाई कप के घी की ही ज़रूरत पड़े। अगर बहुत थोड़ा सा ड्राई लगता है तो इसमें थोड़ा सा बस घी ऐड कर लें। तो ये देखिए इस तरह से आटे जैसा हम गूँथ लेंगे, चिकना कर लेंगे। तो डो हमारा अब तैयार हो चुका है। अब हम एक बेकिंग ट्रे लेंगे और जो हमने घी जिस कप से लिया था हमने उसी में थोड़ा बहुत घी लगा था, तो इसी से हम ग्रीस कर लेंगे अपने ट्रे को, बेकिंग ट्रे को। और ये मैंने थोड़े से बादाम लिए हैं जो इसके ऊपर हम लगाएंगे। आप चाहे तो काजू ले सकते हैं, पिस्ता ले सकते हैं।
तो बादाम मैंने लिया है, दो हिस्सा कर लिया। इसमें से हम अब हम Naankhatai बनाते हैं तो इसमें से हम थोड़ा सा ये डो लेंगे और इस तरह से हम गोल बना करके इसको हल्का सा फ्लैट कर लेंगे और बेकिंग ट्रे पे हम थोड़ी थोड़ी गैप के इसे रखेंगे। एकदम सटा सटा के नहीं रखना है, वरना ये जब बेक होंगे तो ये थोड़े से और बढ़ जाते हैं। आप इसे चाहे तो किसी प्लेट के ऊपर भी ग्रीस करके बेक कर सकते हैं। इसके ऊपर हम इस तरह से बादाम ऊपर लगा लेंगे। तो अब हम चलते हैं बेक करने की तरफ। तो एक कढ़ाई को हमने गैस पे चढ़ा दिया था। इसे 10 मिनट के लिए हमने मीडियम फ्लेम या लो फ्लेम पर हम प्री हीट कर लेंगे। जिस तरह से ओवन को प्री हीट किया जाता है, एक टेम्परेचर पहले मेंटेन किया जाता है, उससे ये होता है कि अच्छे से बेक अच्छे से होता है, अच्छे से फूलता है। तो ये देखिए हमने इसे दस मिनट के लिए इसे हमने बेक कर लिया है। दस से बारह मिनट लगता है इसे बेक होने के लिए। मीडियम फ्लेम पर बेक किया इसे हमने। तो अब ये हम निकाल लेते हैं और इसे हम ठंडा कर लेते हैं। ठंडा करने के बाद इसे हम निकालेंगे। इसे ठंडा करके ही निकालिएगा, गर्मा गर्म निकालेंगे तो ये टूटना शुरू हो जाएगा। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। इस तरीके से Naankhatai Ki Recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक लिए अल्लाह हाफिज़।